हमने सीखा है कि भाजन का अर्थ है दी गई संख्या के समान भाग बनाना, है ना? हम यह भी जानते हैं कि भाजन का अर्थ बार-बार घटाते रहना भी है। जब हम एक संख्या को दूसरे संख्या से विभाजित करते हैं, तब वास्तव में हम क्या करते हैं? चलिए एक बिल्कुल सरल उदाहरण लेते हैं। मानो 22 को 5 से विभाजित करना है। इसका सीधा मतलब है कि हमारे पास 22 चॉकलेट्स हैं और हम उन्हें समान रूप से 5 मित्रों में विभाजित करना चाहते हैं। 22 चॉकलेट्स और 5 दोस्त, तब हर एक को कितने चॉकलेट्स मिलेंगे और कितने चॉकलेट बच जाएंगे? चलिए प्रश्न हल करते हैं। 22 चॉकलेट्स यानी मेरे पास दो थैलियां, हर एक थैली में 10 चॉकलेट्स और दो चॉकलेट्स अलग। अभी मैं दो थैलियां और अलग चॉकलेट्स का विभाजन कैसे करूं जो पांच बच्चों में समानता से विभाजित हो जाए? यह मुमकिन नहीं है, है ना? यानी कि मैं आज इस तरह विभाजित करूंगा। पांच दोस्तों में से हर एक को कुछ न कुछ मिलेगा, यानी शून्य चॉकलेट्स। तो हम पहले डिजिट की जगह विभाज्य में लिखेंगे शून्य। अभी दूसरा, हाँ, अब मैं दोनों थैलियां ढीली करके चॉकलेट्स बाहर निकालूंगा। तो अब मेरे पास 10 अधिक 10 अधिक 2 बराबर 22 चॉकलेट्स होंगी। अभी मैं 22 चॉकलेट्स बच्चों में विभाजित करूंगा। चलो शुरुआत करें। हर एक को चॉकलेट्स देंगे। तो अब एक फेरे के बाद 22 चॉकलेट्स में से मैंने 5 चॉकलेट्स बांटे, यानी 5 चॉकलेट्स 22 चॉकलेट्स से घटा दिए। तो अब मेरे पास 22 घटा 5 बराबर 17 चॉकलेट्स रह गए। अब फिर से मैं हर एक को एक एक चॉकलेट दूंगा। अब दूसरे फेरे के बाद 17 चॉकलेट्स में से 5 चॉकलेट्स बांटे, यानी 17 चॉकलेट्स से 5 चॉकलेट्स घटा दिए। तो अब 17 घटा 5 बराबर 12 चॉकलेट्स रह गए। आपने देखा कि बार बार 5 चॉकलेट्स घटाए जा रहे हैं। तो अब वही पद्धति से हमारे पास 12 घटा 5 यानी 7 चॉकलेट्स रह गए। चौथे फेरे के बाद मेरे पास 7 घटा 5 बराबर 2 चॉकलेट्स रह गए। अभी बाकी रह गए 2 चॉकलेट्स का विभाजन 5 दोस्तों में हम विभाजित नहीं कर पाएंगे। यहां विभाजन पद्धति खत्म हो जाती है। अभी देखिए, मेरे हर एक दोस्त को 4 चॉकलेट्स मिल गए और 2 चॉकलेट्स बाकी रह गए।
यानी विभाजन करते समय 22 चॉकलेट्स पाँच दोस्तों में समान रूप से विभाजित किए तथा पाँच चॉकलेट्स निरंतर घटाई। समझने में आसान है ना? जैसे हम पाँच चॉकलेट्स हर फेरे में बांट रहे हैं और हमें चार फेरे 20 चॉकलेट्स बांटने के लिए लगे। अब दो चॉकलेट्स बाकी रह गए, यानी कि हम पाँच की गिनती बोलते जा रहे हैं। तो पाँच चौक बीस, जो बाईस से कम है, हम चार ये विभाजक के स्थान पर लिख सकते हैं। ये कुछ नहीं, लेकिन जो हर एक दोस्त को मिले चॉकलेट्स वाला अंक है, और बाद में हम पाँच गुना चार बराबर बीस, यानी बाईस से बीस घटाएँ तो दो चॉकलेट्स बाकी हैं। तो ये स्पष्ट है कि बार बार विभाजन और घट करना, ये हमें सराव और समझना आसान हुआ। अभी यह पद्धति विभाजन, विभाजक और विभाज्य इन तीन घटकों को हमने जाना है। चलो अब हम विभाजन का प्रयोग करेंगे। चार हज़ार दो सौ पचहत्तर को बारह से विभाजित करिए। चार हज़ार दो सौ पचहत्तर विभाजित बारह बराबर कितने? यानी मेरे पास चार थैलियाँ हैं, हर एक में हज़ार चॉकलेट्स भरे हुए हैं। दो थैलियाँ हैं, उसमें सौ चॉकलेट्स हैं। सात थैलियाँ हैं जिनमें हर एक में दस चॉकलेट्स हैं और पाँच अलग रह गए चॉकलेट्स हैं। अभी आपको मालूम हुआ है कि विस्तारित भाग मतलब चार हज़ार दो सौ सत्तर पाँच, ठीक है ना? अभी चार थैलियों में, यानी हर एक थैली में हज़ार चॉकलेट्स हैं। बारह दोस्तों में थैलियाँ रख के ही बांटनी है। नहीं, क्यों? क्योंकि थैलियों की संख्या दोस्तों की संख्या से कम है, जिन्हें थैलियाँ भी देनी है। तो मैं ऐसे विभाजन करता हूँ। समझो, हर एक दोस्त को कुछ नहीं मिलेगा, शून्य मिलेगा। अभी चार थैलियाँ खाली करें। अभी हज़ार चॉकलेट्स हर थैली में रखने से चार थैलियों में हज़ार गुना चार बराबर चार हज़ार चॉकलेट्स चार थैलियों में इकट्ठे रूप में होंगे। अभी सौ चॉकलेट्स की चालीस थैलियाँ, यानी सौ गुना चालीस बराबर चार हज़ार चॉकलेट्स। अभी हमारे पास चालीस अधिक दो बराबर बयालीस थैलियाँ, हर एक थैली में सौ चॉकलेट्स। अभी हमें मालूम है हमारे पास बयालीस थैलियाँ हैं। ये अंक एक दोस्त है बारह, तो बारह इस पर ज्यादा है, तो हम बयालीस थैलियाँ बारह दोस्तों में बांट सकें। अब हम सौ चॉकलेट्स की एक थैली हर एक को देंगे। पहले फेरे के बाद सौ चॉकलेट्स की बयालीस थैलियाँ ऐसी बारह थैलियों का विभाजन करना है।
तीन फेरों के बाद मैंने बारह गुना तीन बराबर छत्तीस थैलियाँ बांटी। मेरे पास अब बयालीस ऋण छत्तीस बराबर छः थैलियाँ, हर एक में सौ चॉकलेट्स होंगे। यानी मैंने कहा बारह की गिनती देखी तो मुझे जो अंक मिलता है जो बयालीस से कम है, यहाँ बारह गुना तीन बराबर छत्तीस तो बयालीस से कम है। मैं बारह गुना चार बराबर अड़तालीस नहीं ले सकता क्योंकि अड़तालीस ये संख्या बयालीस से बड़ी है, तो मैं तीन विभाजन दूसरा अंक कह सकता हूँ। अभी बारह गुना तीन बराबर छत्तीस, तो ये संख्या बयालीस में से घटाएं तो बयालीस ऋण छत्तीस बराबर छः, छः ये बाकी रह जाएगी। ठीक है, अभी तक हर दोस्त को हजार चॉकलेट्स की शून्य थैलियां और सौ चॉकलेट्स की तीन थैलियां मिली। अब मैं छह थैलियां जो सौ चॉकलेट्स की हैं, यानी हर थैली में सौ चॉकलेट्स ऐसी छह थैलियां हैं जिन्हें बारह दोस्त में समान रूप से बांटना है। यहाँ थैलियां दोस्तों के अंक से कम है, दोस्तों का अंक है बारह, तो अभी छह थैलियां खोले तो हमें छह गुना सौ बराबर छह सौ चॉकलेट्स यानी दस चॉकलेट्स की एक थैली। अभी हमें साठ ऐसी थैलियां मिलेंगी। छह सौ भाग दस बराबर साठ थैलियां। अभी हमारे पास साठ अधिक सात बराबर सड़सठ थैलियां हैं, हर एक में दस चॉकलेट्स हैं। अभी हमारे पास सड़सठ थैलियां हैं। यहाँ थैलियों की संख्या दोस्तों की संख्या से ज्यादा है। हमें सड़सठ थैलियों को बारह दोस्तों में बांटना है। अभी हम एक दस चॉकलेट्स वाली थैली देंगे तो वितरण के एक फेरे के बाद एकत्रित चॉकलेट्स की सड़सठ थैलियां मैंने बारह थैलियां बांटी। ऐसे पांच फेरों के बाद मैंने बारह गुना पाँच बराबर साठ चॉकलेट्स की थैलियों का विभाजन किया। अभी सड़सठ ऋण साठ बराबर सात थैलियां बाकी रह गई, हर में दस चॉकलेट्स हैं। बारह की गिनती देखी तो बारह गुना पाँच बराबर साठ ये अंक मिला, जो सड़सठ से छोटा है। मैं बारह गुना छः बराबर बहत्तर ये अंक नहीं ले सकता हूं क्योंकि बहत्तर यह अंक सड़सठ से बड़ा है। तो मैं लिखता हूं कि विभाजन का तीसरा अंक और घटाई बारह गुना पाँच बराबर साठ और सड़सठ ऋण साठ बराबर सात, तो ये अंक बाकी रहा। ठीक, अभी तक हर एक दोस्त को मिली है शून्य थैलियां।
हर में हज़ार चॉकलेट्स, तीन थैलियों में हर में सौ चॉकलेट्स और पाँच थैलियाँ हर में दस चॉकलेट्स। अभी सात थैलियों में हर एक में दस चॉकलेट्स हैं। बारह दोस्तों को थैली देकर बांटेंगे, क्योंकि थैलियों की संख्या जो सात है, यह दोस्तों की संख्या से कम है। तो अब तो अब थैलियाँ खोलेंगे। सात थैलियाँ तो सात गुना दस बराबर सत्तर चॉकलेट्स। हमारे पास अब सत्तर अधिक पाँच बराबर पिछहत्तर चॉकलेट्स हैं। अभी हमारे पास पिछहत्तर चॉकलेट्स हैं। ये चॉकलेट्स की संख्या दोस्तों की संख्या से ज़्यादा है। अभी हमें पिछहत्तर चॉकलेट्स बारह दोस्तों में बांटने हैं। अभी हर एक को एक चॉकलेट देंगे। तो एक विभाजन के एक फेरे के बाद पचहत्तर चॉकलेट्स में से मैंने बारह चॉकलेट्स विभाजित किए। अभी छह फेरों के बाद मैंने बारह गुना छह बराबर बहत्तर चॉकलेट्स बांटे। मेरे पास पिछहत्तर ऋण बहत्तर बराबर तीन चॉकलेट्स रह गए। यानी मैंने बारह की गिनती देखी तो बारह गुना छह बराबर बहत्तर, बारह गुना सात बराबर चौरासी, यह संख्या नहीं ले सकता क्योंकि वो पिछहत्तर से बड़ी है। तो मैं छह यह विभाजन का चौथा अंक ले सकता हूँ। बारह गुना छह बराबर बहत्तर, पिछहत्तर ऋण बहत्तर बराबर बाकी तीन रह गई। ठीक है, अभी तक हर दोस्त को शून्य थैलियाँ, हर थैली में हज़ार चॉकलेट्स और तीन थैलियाँ, हर थैली में सौ चॉकलेट्स और पाँच थैलियाँ, हर में दस चॉकलेट्स और छह अलग रही हुई चॉकलेट्स और तीन चॉकलेट्स बाकी रह गए। इसका अर्थ यह है, हर दोस्त को शून्य अधिक हज़ार अधिक तीन गुना सौ अधिक पाँच गुना दस अधिक सात बराबर तीन सौ छप्पन चॉकलेट्स और तीन चॉकलेट्स बाकी रह गई हैं। यहाँ आगे का विभाजन समान रूप में नहीं आ पाएगा। तो हमने 4275 चॉकलेट्स 12 दोस्तों में समान रूप में विभाजित किए। हमें विभाजन तीन सौ छप्पन और बाकी तीन मिली। कुछ उदाहरण देखते हैं। 4275 को 12 से विभाजित करें। 4275 भाग 12 बराबर कितना? तीन सौ छप्पन और बाकी बचते हैं तीन। विभाजक के रूप में 12 यह दो अंक वाला अंक है। दो अंक वाला बयालीस यह अंक निर्देशित किया और विभाजक 4275 अभी विभाजन प्रक्रिया सिखाएँ। दूसरा उदाहरण 4275 को छिहत्तर से विभाजित करें। 4275 भाग छिहत्तर। अभी यहाँ छिहत्तर यह दो अंक वाला अंक है। हमने अगर पहले दो अंक लिए 4275 भाग बयालीस तो बयालीस यह छिहत्तर से बड़ा अंक है। तो सीधा उपाय देखिए, हमने तीन अंक 427 विभाजन से लिया है। विभाजक से दशक लीजिए।
यहाँ सात, यह पहले दो अंकों का विभाजन है। यहाँ बयालीस होगा। अभी सात की गिनती देखिए तो सात गुना छः बराबर बयालीस, ये ध्यान में तो आएगा। तो छिहत्तर गुना छः बराबर कितना? चार सौ छप्पन। तो चार सौ छप्पन यह चार से सत्ताईस से बड़ा अंक है तो हम विभाज्य के नाते छह नहीं ले सकते। अभी देखेंगे, छिहत्तर गुना पाँच तो तीन सौ अस्सी, यह भी चार सौ सत्ताईस से छोटा है तो विभाजन पाँच से होगा। पद्धति सीखिए। अगला उदाहरण देखिए। देखिए 9408 भाग तिरानवे छुड़वाएँगे। हम दो अंक विभाजन से लेंगे। चौरानवे। तिरानवे गुना एक बराबर तिरानवे। तो अंक और बाकी रह जाएगी। हम दूसरा अंक शून्य लेंगे। अभी हमें ज़रूरत है दस भाग तिरानवे। बहुत महत्वपूर्ण स्टेप लेंगे। सतर्क रहिए। विभाजक रहेगा शून्य। शून्य यह तिरानवे से कम अंक है। तो अब तिरानवे गुना शून्य बराबर शून्य। तो हम दस से शून्य घटाएँगे तो हमें दस मिलेंगे। अभी आठ अंक के बाद 108 दिखाई देगा। अब 108 भाग तिरानवे तो विभाजक एक और जब तिरानवे ऋण 108 हमें अंत में बाकी मिलेगी पंद्रह। हम देखेंगे हम बराबर है या नहीं। विभाज्य गुना विभाजक अधिक बाकी तो आर एच एस बराबर तिरानवे गुना एक सौ एक अधिक पंद्रह बराबर नौ हज़ार चार सौ आठ और वो एल एच एस के समान है नौ हज़ार चार सौ आठ। तो हमारी गिनती बराबर है। हमने क्या सीखा? आज हमने सीखा कि भाजन का अर्थ है बार बार घटाना। भाजन वस्तुओं की दी गई संख्या को दिए गए समूहों में समान रूप से विभाजित करने की प्रक्रिया है। दो अंकों की संख्या को एक अंक की संख्या से कैसे विभाजित करें और फिर उसी प्रक्रिया का उपयोग करके अंततः चार अंकों को दो अंकों की संख्या से कैसे विभाजित किया जाता है। हम किसी संख्या को अंकों की किसी भी संख्या से कम अंकों वाली दूसरी संख्या से विभाजित करने के लिए उसी प्रक्रिया का उपयोग कर सकते हैं। हमने यह भी सीखा कि सूत्र का उपयोग करके अपने उत्तर के लिए क्रॉस चेक कैसे किया जाता है। भाज्य बराबर भाजक गुना भाग फल अधिक शेष फल। स्वाध्याय, इसे हल करो। चार हजार तीन सौ सतानवे छेद बयालीस। गिरीश को एक हजार एक सौ सोलह किताबें पैक करने के लिए 36 बक्सों की जरूरत थी। प्रत्येक बक्से में समान संख्या में पुस्तकें हैं। उसने प्रत्येक बक्से में कितनी किताबें पैक की?